नमस्कार, Hindi Sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। टेट का जो मॉक टेस्ट है ये तीसरा मॉक टेस्ट रहेगा और ये आखिरी मॉक टेस्ट है हमारा इस एग्ज़ाम से पहले। तो अगर आपने पहले के दो मॉक टेस्ट नहीं देखे हैं तो एक बार उनको ज़रूर देख लेना, क्योंकि वहाँ पर हमने 120 20 क्वेश्चन जो है वहाँ पर डिस्कस किए हुए हैं और वो प्रश्न बिल्कुल प्रीवियस ईयर के जो पेपर हैं उसके आधार पर ही बनाए गए हैं और आज का ये टेस्ट जो है ये भी वैसे ही बनाया गया है जो पिछले टेस्ट पूछे गए हैं। तो आज के मॉक टेस्ट में हमने केवल 100 प्रश्नों को ही रखा है। I hope आप लोगों के लिए ये 100 प्रश्न जो है उपयोगी साबित होंगे और आपकी तैयारियां जो हैं वो बहुत बेहतर हो चुकी होंगी। तो चलिए इसी उम्मीद के साथ कि आप अच्छा करेंगे इस मॉक टेस्ट में भी और आने वाले पेपर में भी। तो चलिए शुरुआत करते हैं। पहला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, देखिए यहाँ पर पूछा गया है कि परिश्रमी का पर्यायवाची क्या है। तो इनमें से जो परिश्रमी का पर्यायवाची होना चाहिए वो है आपका मेहनती। ठीक है, कुछ लोगों ने मुझे कमेंट भी किया था कि आप बहुत तेज़ बोलते हैं, समझ में नहीं आता। तो देखिए, तेज़ करवाने के पीछे मेरा कोई ऐसा शौक नहीं है। मैं ये चाहता हूँ कि जल्दी से जल्दी आपका ये कवरअप हो जाए और आपको आइडिया मिल जाए कि यहाँ से आप जो है आ, मतलब प्रश्नों को सब मतलब ईजिली देख पाएँ और एकदम से आप इसको कैच करें और आपकी जो एकाग्रता है वो बनी रहे। अगर मैं बिल्कुल ही स्लोली स्लोली चलता रहूँगा इस समय, जबकि आपका एग्ज़ाम इस समय आने वाला है, तो वो कहीं ना कहीं फिर ध्यान भटक जाता है। तो इसलिए अगर हम एक सिरे से एक अपने रिदम के साथ पूरा पढ़ रहे हैं तो इसका मतलब है कि आप यहाँ पर फोकस्ड हैं। अगर फोकस नहीं है तो आपको पता नहीं चलेगा आ, मैं जल्दी बोलूँ या आराम से बोलूँ। तो इसलिए थोड़ा सा ये एक स्पीड मैंने इसीलिए रखी थी ताकि आपका कंसंट्रेशन भी जो है वो बना रहे। चलिए फिर भी मैं कोशिश करूँगा आज की थोड़ा सा आराम से करूँ ताकि आप जो है इसमें ईजिली समझ सकें। दूसरा प्रश्न है यहाँ पर, बिना वेतन के कार्य करने के लिए एक शब्द क्या होता है? तो जो बिना वेतन के कार्य करेगा वो होगा आपका अवैतनिक। इसको भी आप ध्यान में रखिए, ये प्रश्न भी पूछा जाता है और ऐसे प्रश्न आपको आएंगे देखना जो आपके व्याकरण से संबंधित हों या जो आपका दूसरा भाषा से रिलेटेड हो, तो वहाँ से भी प्रश्न आपको पूछे जाते हैं, इसको देखना है आपको। तत्सम शब्द कौन सा है? तो यहाँ पर देखिए इनमें से जो तत्सम शब्द है देखिए वो कौन सा है, वो है आपका तत्सम होता है आपका संस्कृत के समान शब्द या संस्कृत का ऐसा शब्द जो हिंदी में एज it is प्रयोग में किया गया हो, यह है परीक्षा। परीक्षा का जो तद्भव रूप है वो है परख, जबकि आग का तत्सम होगा अग्नि, ये भी आप सब लोग जानते हैं देखना, और कान का कर्ण होता है। ठीक है, इसको आपने देखना है। और अगर आपने लाइव क्लासेस लगवाई होंगी तो वहाँ पर मैंने आपको तत्सम तद्भव कैसे ईजिली आपको याद रखने हैं ये बहुत ही अच्छे तरीके से जो है वो बताया हुआ है, तो उसको आप वहाँ से पढ़ सकते थे। आगे आता है कि राग का विलोम क्या है, तो ये पुराने पेपर में भी पूछा गया था देखना, ये रहेगा आपका विराग, इसको भी आप देखिए एक बारी। अगला प्रश्न है अलावा का पर्याय क्या है? अलावा का मतलब सिवा।
इसके सिवा, ठीक है, इसके अलावा, तो ये इसका रहेगा। प्रश्न संख्या छः है, देखिए प्रयोगवाद किसके दिमाग की उपज थी। यहाँ पर अक्सर प्रश्न ये पूछा जाता है देखना कि प्रयोगवाद के प्रवर्तक कौन थे, तो वो था अज्ञेय। लेकिन यहाँ पर पूछा कि प्रयोगवाद यानी कि जो प्रयोगवाद में तार सप्तक होना था ये, ठीक है, प्रश्न को ठीक कीजिएगा, प्रयोगवाद में तार सप्तक, ये प्रश्न इस तरीके से था, ठीक है। प्रयोगवाद के प्रवर्तक जो थे वो तो अज्ञेय थे, लेकिन प्रयोगवाद में तार सप्तक जो रहा ये किसके दिमाग की उपज थी देखना, ये थी प्रभाकर माचवे की। प्रश्न में आपने लिखना है प्रयोगवाद में तार सप्तक जो किसके दिमाग की उपज थी, तो दिमाग की जो उपज थी ये थी प्रभाकर माचवे की। लेकिन तार सप्तक का जो शुरुआत किया या पहले पहल जो इसने संपादित किया ये कौन थे, ये रहेंगे आपके देखना अज्ञेय, ठीक है। ये प्रश्न भी आपको पूछा जा सकता है, दोनों तरीके से मैंने आपको यहाँ पर बता दिया। तार सप्तक का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था ये भी आपको पता रखना है। इनमें से ब्रजबोली का क्षेत्र कौन सा है, तो ये है आपका मथुरा। आगरा और मथुरा के आसपास जो है वो आपकी ब्रजबोली जो है वो बोली जाती है, ध्यान रख लेना है। दिल्ली में आपकी खड़ी बोली हिंदी रहेगी, लखनऊ में आपकी जो आ, कौन सी भाषा है देखना अवधी, इसको याद रखिएगा। और पीलीभीत में जो आपकी रहेगी देखना वो रहेगी आपकी बुंदेली, इसको भी आप थोड़ा बहुत याद रखिए। नेक्स्ट आता है बीजक के संकलनकर्ता कौन है, ये तो आप सब लोग जानते हैं, धर्मदास है। बीजक में किसकी रचनाएं या किसकी किसके पद हैं, तो ये कबीरदास जी के हैं, ये आप सब लोग जानते हैं। कमाल जो है कबीर का बेटा था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, अखरावट के लेखक कौन हैं, तो अखरावट के लेखक थे मलिक मोहम्मद जायसी जी, ठीक है। और मुल्ला दाऊद की चंदायन है, उस्मान की चित्रावली, मंजन की थी मधुमालती। नेक्स्ट प्रश्न है आपका, विभत्स रस का स्थायी भाव क्या है, तो स्थायी भावों से संबंधित प्रश्न भी जरूर पूछता है देखना, आपको यहाँ पर भी ध्यान रख लेना है कि विभत्स रस का जो स्थायी भाव है वो है जुगुप्सा। निर्वेद जो है ये शांत रस का है, विस्मय जो है ये आपका जो आश्चर्य रस में रहेगा, क्रोध जो है आपका किसमें रहेगा, रौद्र रस में रहता है, ठीक है, इसको देखना है। अगला प्रश्न है खड़ी बोली का स्वर्णयुग किसे कहा जाता है, तो ये आपका छायावाद, ये भी आप ध्यान में रखिएगा। अगर पूछें हिंदी साहित्य का स्वर्णयुग किसे कहा जाता है तो वो है आपका भक्तिकाल। अगर आपको पूछें कि भाई जो आपका ब्रजभाषा का स्वर्णकाल कौन सा है, तो फिर आपको याद रख लेना है वो आपका रीतिकाल। ऐसे करके भी आपको प्रश्न पूछा जा सकता है। यहाँ पर सही क्रम के लिए पूछा गया है जो गद्य की विधाएं हैं देखना, सबसे पहले कौन सी विधा आई, पहले पहले नाटक आया, फिर निबंध आया, फिर उपन्यास, फिर कहानी। तो ये आपका रहेगा, कहानी उन्नीस सौ में थी, नाटक आपका जो है बिल्कुल शुरुआत में देखना अठारह सौ सत्तावन में आ गया था नहुष नाटक। फिर निबंध भारतेंदु युग में आया, उपन्यास जो है वो अठारह सौ सत्तर में यानी कि भारतेंदु युग से ही आरंभ हुआ था, ये भी आपको याद रखनी है। इनमें से पुल्लिंग शब्द कौन सा नहीं है, तो पुल्लिंग जो नहीं है देखिए यह है जनता, <clears throat> ठीक है, जैसे प्राण निकल गए, दही खट्टा होता है, ठीक है, सवेरा हो गया, ठीक है, तो जनता सब जानती है, तो जानती है का मतलब क्या हुआ, स्त्रीलिंग हो गया। ऐसे करके आपको इसको ध्यान रखना है। पहाड़ों में प्रेममयी संगीत ये जो रचना है यहाँ पर देखना, इसको आप देखिएगा। पहाड़ों में प्रेममयी संगीत किस विधा की रचना है? तो यह है रिपोर्ताज की रचना। और ये प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा गया है प्रश्न, देखना। प्रश्न ये पूछा था कि पहाड़ों में प्रेममयी संगीत किसकी रचना है, तो ये अब आपको मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताना है। प्रश्न आपको ये पूछा जा सकता है और अगर आप में से किसी ने प्रीवियस ईयर पेपर देखे हैं तो वो डेफिनेटली इसका आंसर सही बता सकता है। भक्ति के द्वार सभी वर्णों के लिए खोलने वाले विद्वान कौन हैं? तो देखिए जैसे भक्ति का सभी वर्णों के लिए, मतलब निम्न जाति के लोगों को भी और उच्च वर्ण के लोगों को भी जो भक्ति एक समान करने पर जो बल दिया, ये रामानंद ने दिया था। और इसकी पंक्ति आती है, जात पात पूछे नहीं कोई, हरि को जो भजे सो हरि का होई। जबकि रामानुजाचार्य ने क्या बोला था, इसने बोला था कि भक्ति जो है वो सिर्फ उच्च वर्ग तक सीमित होनी चाहिए। कबीरदास ने भी फिर जात पात का विरोध किया था, ये भी देखना है। भक्ति काल को स्वर्णयुग की संज्ञा किसने दी थी? ये दी थी श्याम सुंदर दास ने, ये ध्यान रख लेना है। अगर यहाँ पर जॉर्ज ग्रियर्सन होता तो ग्रियर्सन ने भी इसको भक्ति काल को स्वर्ण काल कहा है, ये भी आपको ध्यान रखना है। लेकिन यहाँ पर हमारे पास ऑप्शन नहीं था तो श्याम सुंदर दास इसका सही आंसर हो जाएगा। नागरिक प्रचारणी सभा की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये हुई थी अठारह सौ तिरानवे में, इसको भी आप ध्यान में रखिएगा। अठारह सौ संतानवे में काशी नागरिक प्रचारिणी पत्रिका आई थी और उन्नीस सौ में सरस्वती पत्रिका आई, ये भी आपको ध्यान रखना है। तद्भव के संपादक कौन थे? ये थे अखिलेश। ये समकालीन पत्रिकाओं में एक महत्वपूर्ण पत्रिका है, देखना, इसको जरूर देखना है आपको। इन बाकियों ने किन किन पत्रिकाओं का संपादन किया है ये भी आप एक बार जरूर देखिए इस लाइव क्लास, इस क्लास के बाद। इंदु पत्रिका के संपादक कौन हैं? तो आप सब लोग जानते हैं इंदु जो है ही जयशंकर प्रसाद की पत्रिका है, देखना। बाकी पंत की भी आपको याद रख लेनी है और निराला की भी, महादेवी वर्मा की मैंने बताई है चारों की। नेक्स्ट आता है रामचंद्र शुक्ल द्वारा रचित हिंदी साहित्य का इतिहास ग्रंथ का प्रकाशन वर्ष क्या रहा? तो ये 1929 में रहा, देखना, आप सब लोग जानते हैं। और ये किसकी भूमिका के लिए लिखा गया था, ये प्रश्न भी पूछा जाता है, इसको कमेंट सेक्शन में जाके आपको बताना है, ठीक है। अनपढ़ में कौन सा समास है? तो अनपढ़ में वैसे तो आपका तत्पुरुष रहेगा, लेकिन यहाँ पर तत्पुरुष के साथ देखिए नया समास लगा है, तो यहाँ पर ये वाला समास इसमें हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर निषेधात्मक शब्द पहले जुड़ा हुआ है। हामिद किस कहानी का पात्र है? आप सब लोग जानते हैं हामिद जो है बहुत ही प्रसिद्ध पात्र है, देखना, ईदगाह कहानी का। ईदगाह कहानी बाल मनोविज्ञान पर आधारित प्रेमचंद की एक सर्वश्रेष्ठ कहानी मानी जाती है, ये भी आपको देखना है। इसके पात्र और भी रहे हैं, महमूद है, नूरे है, शम्मी है, ठीक है, इसकी दादी है अमीना, वो भी आपको देखना है। सवा सेर गेहूं बहुत ही प्रसिद्ध कहानी है, देखना, इसी की ही कहानियां हैं ये प्रेमचंद की ही, ये भी आप देखना। सवा सेर गेहूं, शंकर इसका प्रसिद्ध पात्र है। कजाकी में कजाकी रहेगा। और ठाकुर का कुआं जो है ये भी बहुत महत्वपूर्ण कहानी है प्रेमचंद की, इसको भी आप एक बार जरूर देखिएगा। गंगी और जोखू इसके मुख्य पात्र हैं। आठवीं अनुसूची में शामिल भाषा कौन सी है? तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये है नेपाली, इसको भी ध्यान रखना है, ये प्रश्न पूछा जा सकता है आपको। आठवीं अनुसूची की भाषाएं, कितनी भाषाओं भाषाओं को रखा गया है आठवीं अनुसूची में, ये भी प्रश्न पूछता है।
अर्थालंकारों के बिना सरस्वती विधवा के समान है, ये किसने बोला था? ये यानी कि अलंकार बहुत महत्वपूर्ण माने हैं देखना वेद व्यास जी ने, इसको देखना है आपको, ये भी प्रश्न इंपॉर्टेंट है भारतीय काव्यशास्त्र से। तत्पुरुष समास के कितने भेद होते हैं? तत्पुरुष के हैं छह भेद, ये भी आपको देखना है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है देखना, समास से रिलेटेड प्रश्न पूछे जा सकते हैं। काशी नागरी प्रचारणी सभा के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? तो आप सब लोग जानते हैं देखना काशी नागरी प्रचारणी सभा के प्रथम, आ, वैसे आपको पता है कि काशी नागरी प्रचारणी सभा की स्थापना जो है तीन लोगों ने की थी, ये भी आपको पता होना चाहिए। ट्रिक है राम श्याम शिव, अब राम से क्या है, श्याम से क्या है, शिव से क्या है, ठीक है, तो ये आपको पता रखना है। लेकिन यहाँ पर पूछा है कि इस सभा के प्रथम अध्यक्ष, तो ये थे राधा कृष्ण दास। राधा कृष्ण दास वही जो भारतेंदु हरिश्चंद्र के फुफेरे भाई थे, ये भी आपको देखना है। और ये भारतेंदु मंडल के लेखकों में ही आते हैं, इसका नाम याद रखिएगा। अब प्रश्न आपके लिए है काशी नागरिक प्रचारणी सभा की स्थापना, जो हमने पहले पढ़ लिया था। अब एक प्रश्न आपके लिए और बना कि कौन से तीन लोग थे और वो तीनों उस वक्त नौवीं कक्षा में पढ़ते थे, ये भी आपको बताना है, ठीक है, महत्वपूर्ण है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है किस रचना को पंचम वेद कहा गया है? देखिए पंचम वेद बोला गया नाट्यशास्त्र के लिए, किसने बोला था ये भी आपको पता होना चाहिए, ये भरत मुनि ने ही कहा है, ये भी ध्यान रखना है आपको। भरत मुनि की रही नाट्यशास्त्र पूछता है। भरत मुनि का समय था दूसरी और तीसरी शती के आसपास, ये भी देखना। अट्ठाईसवां प्रश्न है, देखिए नाटक को जीवन प्रदान करने वाला स्थान क्या कहलाता है? ये है रंगमंच, इसको याद रखिएगा, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। नाटक से संबंधित प्रश्न आपको जरूर आता है देखना, रंगमंच से संबंधित, जैसे या तो आपको संकलन त्रयी पूछते हैं या फिर आपको नाटक में जो पर्दा लगा रहता है उसको क्या कहते हैं, पर्दे के पीछे से दी जाने वाली सूचना को क्या कहते हैं, सूचना देने वाले को क्या कहते हैं, ठीक है, और बाकी जहाँ पर जो दर्शक बैठते हैं उसको क्या कहते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो आपको पता होनी चाहिए और ये सारी की सारी बातें हमने पढ़ी हुई हैं, इनको एक बार आपको ज़रूर देखना है। राजभाषा आयोग का गठन किस वर्ष हुआ था? ये हुआ था 1955 में। और उन्नीस सौ तिरसठ में क्या हुआ? राजभाषा अधिनियम, उन्नीस सौ अड़सठ में राजभाषा संकल्प और उन्नीस सौ छिहत्तर में राजभाषा नियम। तो ये भी आपको ध्यान रख लेने हैं कि कब कब जो है कौन कौन सी चीज़ बनी। सबसे पहले राजभाषा आयोग, फिर उसके बाद अधिनियम, उसके बाद संकल्प, उसके बाद जो है सिर्फ नियम, ठीक है, ये पता रखने हैं आपको, देखना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये पूछा जा सकता है और ये जो आपके कमीशन वगैरह में भी काम आ सकता है। किसका संबंध हिमाचल प्रदेश से नहीं है? यशपाल का संबंध था, देखिए एस आर हरनोट जो कि वर्तमान में भी हैं, चंद्रधर शर्मा गुलेरी गुलेरी रियासत से रहे, राहुल सांकृत्यायन हिमाचल से संबंधित नहीं है, ये रहे आपके उत्तर प्रदेश से, ठीक है। साधारणीकरण का संबंध किससे है? तो आप सब लोग जानते हैं साधारणीकरण होता है आपका रस से संबंधित, ये भी आपको याद रख लेना है। फोर्ट विलियम कॉलेज से किसका संबंध नहीं था? तो फोर्ट विलियम कॉलेज से जो संबंध नहीं था देखिए ये था आपका इंशाअल्लाह खां, इसका नाम याद रखिएगा, ये फोर्ट विलियम कॉलेज में नहीं रहे। लल्लू लाल जो है भाषा मुंशी के तौर पर सबसे पहले नियुक्त हुए 1802 में, सदल मिश्र 1803 में भाषा मुंशी बने, जबकि जॉन गिलक्राइस्ट तो फोर्ट विलियम कॉलेज में ही रहे, हिंदी विभाग के प्रथम अध्यक्ष। फोर्ट विलियम कॉलेज से आपने एक चीज़ जरूर नोटिस की होगी देखना कि LT TET में हमेशा यहाँ पर प्रश्न पूछा गया है, देखना LT TET के लिए।
के लिए, ठीक है। तो उसको देखना है आपको यहाँ से इसकी परि, इसकी शुरुआत कब हुई थी, कहाँ पर है फोर्ट विलियम कॉलेज, कहाँ पर था, सॉरी है नहीं था, कब इसको गिराया गया था, ठीक है। ये सारी चीज़ें आपको पूछी जा सकती हैं, किसने इसकी स्थापना की थी। किस पत्रिका के प्रकाशन वर्ष और दिवस के आधार पर पत्रकारिता दिवस मनाया जाता है, तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये था आपका उदंत मार्तंड। इन बाकी पत्र के बारे में भी आपको देखना है कि इससे क्या-क्या चीज़ें हैं। गणेश शंकर विद्यार्थी द्वारा संपादित पत्र कौन सा रहा, तो आप सब लोग जानते हैं गणेश शंकर विद्यार्थी प्रताप। ब्राह्मण आप सब लोग जानते हैं प्रताप नारायण मिश्र, और आनंद कादम्बिनी, बद्री नारायण चौधरी प्रेमघन, और बनारस अखबार ये किसने चलाया था, राजा शिव प्रसाद सितारे हिंद, ठीक है। मेरी असफलताएं किसकी रचना है, यह है बाबू गुलाब राय का निबंध, इसको भी आपने याद रख लेना है। महत्वपूर्ण निबंध कार्य देखना, इसको एक बार पढ़िएगा जरूर। नेक्स्ट आता है संस्कृति के चार अध्याय के लेखक कौन हैं, तो ये हैं आपके रामधारी सिंह दिनकर। ये भी बहुत महत्वपूर्ण कृति है देखना, इस पर साहित्य अकादमी पुरस्कार से भी इसको सम्मानित किया गया है। रीतिकाल को उत्तर मध्यकाल नाम किसने दिया, तो रीतिकाल को जो उत्तर मध्यकाल नाम दिया ये दिया आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने। शुक्ल ने दोनों ही नाम दिए हैं देखना, रीतिकाल भी और उत्तर मध्यकाल भी। एक चीज यहां से आपको और क्लियर होनी चाहिए कि आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने जो काल विभाजन किया है देखना, वो दोहरे नामकरण की नीति इसने अपनाई थी, यानी कि दो नाम इसने दिए, ठीक है, ध्यान देना है ये। इनमें से किसने महावीर प्रसाद द्विवेदी के बाद सरस्वती पत्रिका का संपादन कार्य नहीं किया, तो देखिए महावीर प्रसाद द्विवेदी के बाद देवीदत्त शुक्ल भी रहे, पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी भी रहे, श्रीनाथ सिंह भी रहे, लेकिन श्याम सुंदर दास जो हैं ये महावीर प्रसाद द्विवेदी से पहले जो हैं सरस्वती पत्रिका के संपादक रहे, ना कि बाद में। ध्यान रखना है इसको, ये प्रश्न भी आपको बन सकता है देखना ऐसे करके। नेक्स्ट आता है मोचीराम कविता किसकी है, तो जो मोचीराम कविता है देखिए ये है सुदामा पांडे धूमिल की। धूमिल से भी आपने एक चीज नोटिस जरूर की होगी, यहां से भी प्रश्न जरूर पूछा गया है देखना, चाहे वो इसकी रोटी और संसद हो, चाहे इसकी लंबी कविता पटकथा रही हो, या फिर इसकी संसद से सड़क तक रही हो, या फिर कल सुनना मुझे रही हो, हर एक बार प्रश्न जो है सुदामा पांडे धूमिल से पूछा गया है। प्रीवियस ईयर पेपर का पढ़ने का मतलब यही हो जाता है देखना कि उससे आपको आइडिया मिल जाता है कि आपको कहाँ कहाँ से प्रश्न जो है बार बार पूछे जा रहे हैं और उसी के अकॉर्डिंग ही आपको पढ़ाई करनी है और उसी के अकॉर्डिंग ही मैंने यहाँ पर आपको ये टेस्ट भी बनाया हुआ है। तो थोड़ा सा आप एक बार समझ के पढ़ेंगे, डेफिनेटली आप 90 तक जरूर पहुँच जाएंगे। और इस बार मुझे ये उम्मीद है कि मैक्सिमम लोग जो Hindi Sahitya warta चैनल से और हमारी लाइव क्लास से जो, जो जुड़े हुए हैं उनकी जो है ज़रूर तैयारियाँ अच्छी रही होंगी और वो अच्छा परफॉर्म भी करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। शुद्ध वर्तनी कौन सी है, तो यहाँ पर ये रहेगा आपका ज्योत्सना, ऑप्शन नंबर सी इसका सही होना चाहिए आपका, ठीक है। नेक्स्ट है साहित्य देवता किसकी रचना है, तो ये है माखनलाल चतुर्वेदी की। अगर पूछा होता है कि वे देवता नहीं है तो होना था राजेंद्र वर्मा, सॉरी राजेंद्र यादव, इसको याद रखिएगा।
नेक्स्ट आता है, इनमें से राजशेखर की रचना कौन सी है? तो राजशेखर की है काव्य मीमांसा, काव्यालंकार भामह की रही, अलंकार सर्वस्व रुय्यक की रही है, शब्दानुशासन हेमचंद्र की प्रसिद्ध कृति है, पता होना चाहिए आपको भारतीय काव्यशास्त्र के जो भी ग्रंथ रहे देखना पूछते हैं। अभिव्यंजनावाद के प्रवर्तक कौन थे? ये थे आपके क्रोचे। क्रोचे का संबंध कहाँ से था? इटली से था। ये भी प्रश्न कई बार पूछता है। देरिदा विखंडनवाद के प्रवर्तक, लोंजाइनस उदात्तवाद के प्रवर्तक, ठीक है, अरस्तु त्रासदी का सिद्धांत प्रस्तुत किया था इसने, ये देखना है आपको, है ना। और भी दो सिद्धांत दिए हैं अरस्तु ने, वो कौन कौन से थे ये भी आपको कमेंट सेक्शन में जाके बताने हैं। भामह ने काव्य गुणों की संख्या कितनी बताई है? तो भामह ने बताए थे काव्य के गुण तीन ही। कौन कौन से गुण होते हैं तीन देखना, एक होता है आपका माधुर्य गुण, दूसरा होता है आपका ओज गुण और तीसरा होता है आपका प्रसाद गुण, ठीक है। इसको आप देखें, देखिएगा जरूर, है ना, सर्वमान्य मत अनुसार यही है। और इसके बाद जो अगर दस माने थे तो दस मानने वाले जो विद्वान हैं वो है भरत मुनि, ये ध्यान रख लेना है। हम हशमत किसकी रचना है? यह है कृष्णा सोबती की रचना, और ये किस प्रकार की रचना है देखना, यह है इसकी संस्मरणात्मक कृति या रेखा चित्र भी आप इसको कह सकते हैं। किस भाषा का प्राचीनतम नाम जो है वो पिंगल है? तो राजस्थानी को पिंगल के नाम से भी जानते हैं, ये भी आप एक बार जरूर देखिए। गार्सदा तासी ने किस भाषा में हिंदी साहित्य इतिहास ग्रंथ लिखा? तो गार्सदा तासी ने जो अपना साहित्य इतिहास ग्रंथ लिखा था देखना, ये लिखा था इसने फ्रेंच भाषा में। याद रखिएगा, पहला जो साहित्य इतिहास ग्रंथकार माना जाता है इसको, ठीक है, इस बार द लॉ लिटरेचर एंदु हिंदुस्तानी के नाम से इसकी रचना की थी। और आपको बताना है कि गार्सदा तासी के जो इतिहास परक ग्रंथ रहा, इसकी अनुवादित कृति जो रही है वो कौन सी थी, यानी कि इसका अनुवाद किसने किया, ये आपको बताना है। संत काव्य और सूफी काव्य में असमान तत्व कौन से हैं, कि भाई किस बात में समानता नहीं थी? सामंत विरोध था, बिल्कुल था। प्रबंध शैली नहीं थी, ठीक है, क्योंकि संत काव्य में मुक्तक ज्यादा लिखे गए थे, प्रबंधात्मकता नहीं थी। मानवीय समता की बात तो वो भी करते थे। निर्गुण उपासना, निर्गुण तो दोनों ही थे, एक निर्गुण संत था, एक निर्गुण जो है वो आपका सूफी था, ठीक है। तो यहाँ पर प्रबंधात्मकता जो है इसमें नहीं थी, देखना ये असमानता हो जाएगी, इसको देखिए। और ये भी हमने पढ़ा हुआ है देखना लाइव क्लास के दौरान। तुलसी की ब्रजभाषा की रचना कौन सी है? तो ब्रजभाषा की रचना को याद रखने के लिए मैंने पहले भी बोला था कि इकारांत जो हैं वो आपके रहते हैं। तो विनय पत्रिका इसका अपवाद था, पत्री तक बोला था मैंने पढ़ने को कि ऐसे करके आप इसको पढ़ेंगे तो आप इजीली जो है इसको समझ पाएंगे। तुलसी की ब्रजभाषा की रचना यहाँ पर विनय पत्रिका हो जाएगी, जिसमें भी राम और मंगल जुड़ा रहता है देखना, वो कौन सी थी? वो थी आपकी अवधि की रचनाएं। तो यहाँ पर देखिए एक में मंगल शब्द जुड़ा है, एक में राम आ गया प्रश्न लगा है, ठीक है। संत कवि कौन सा नहीं है? तो यहाँ पर है ध्रुवदास, ये आपका सगुण भक्त कवि है, देखना संत काव्यधारा के अंतर्गत नहीं आता, ठीक है। किस रचना से छायावाद का आरंभ माना जाता है? तो झरना 1918 से माना जाता है, देखना छायावाद का प्रारंभ, ये भी आपको पता होना चाहिए। झरना, आंसू, लहर, कामायनी, सभी रचनाएं जो हैं जयशंकर प्रसाद की रचनाएं हैं, क्रमानुसार ये रखी गई हैं, देखना इसको भी आप याद रखिएगा, महत्वपूर्ण है। और आपको बताना है कि इनका प्रकाशन वर्ष क्या रहा है, ठीक है, ये आप देखना जरूर।
सारी की सारी छायावादी रचनाएं हैं ये जयशंकर प्रसाद की। संशय की एक रात किसकी रचना है? तो ये है नरेश मेहता की, और इसमें किसके मन का संशय बताया गया है देखना, युद्ध भूमि में जाने से पहले राम के मन में उठने वाला जो संशय है वो इसमें बताया गया है। ठीक है, इसको भी देखिएगा। नेक्स्ट आता है निर्मल वर्मा का उपन्यास कौन सा नहीं है? तो परिंदे इसका उपन्यास नहीं था, बल्कि ये इसकी क्या थी, ये इसकी कहानी रही है। इसको भी देखिएगा। बाकी सारे के सारे उपन्यास जो हैं वो निर्मल वर्मा के ही रहे हैं। अधखिला फूल के लेखक कौन हैं? ये हैं अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिऔध, जिन्हें कवि सम्राट के नाम से भी जाना जाता है और इसके साथ साथ आधुनिक खड़ी बोली हिंदी के प्रथम महाकवि भी इसे ही माना जाता है। लेकिन अधखिला फूल जो है इसकी काव्य रचना नहीं है, बल्कि ये इसकी औपन्यासिक कृति रही है। इसके दो ही उपन्यास थे। दूसरा उपन्यास आपको मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताना है कि अधखिला फूल के अलावा इसका दूसरा उपन्यास कौन सा था। कामायनी का सर्ग कौन सा नहीं है? तो कामायनी का सर्ग जो इसमें नहीं है ये है धर्म। ठीक है, और पंद्रह सर्ग हैं इसमें टोटल, ये मैंने आपको बता दिए थे। कैसे इसको याद रखना है ये भी मैंने आपको बता दिया था। यहाँ पर आपको बाकी चीज़ें जो है वो अब रिवाइज खुद करनी है। नेक्स्ट है एक ही वर्ण की बार बार आवृत्ति वाला अलंकार, ये तो बच्चा बच्चा जानता है, अनुप्रास अलंकार है देखना। मम्मट की रचना कौन सी है इसमें? तो मम्मट की है काव्य प्रकाश, इसको भी देखिएगा एक बार। बाकी जो रचनाएं हैं इनको भी एक बार देखना है आपको कि किसकी रही। अभिधा शब्द शक्ति में प्रधानता किस चीज़ की रहती है? तो इसमें रहती है जो आपका वाच्यार्थ होता है, ठीक है, उसी की प्रधानता। व्यंग्यार्थ की कहाँ पर रहती है? जहाँ पर आपकी व्यंजना शब्द शक्ति होती है। लक्ष्यार्थ की होती है जहाँ पर आपकी लक्षणा शब्द शक्ति रहती है। ठीक है, रीतिरात्मा काव्यस्य किसने कहा है? तो आप सब लोग जानते हैं रीति संप्रदाय के प्रवर्तक थे आचार्य वामन, तो इसी ने ही रीति को काव्य की आत्मा स्वीकार किया है। और काव्य की आत्मा का प्रश्न भी सबसे पहले किसने उठाया? ये भी वामन ने ही उठाया था। इसको भी आपको याद रखना है, प्रश्न महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है रसराज किसे कहा जाता है? तो ये आप सब लोग जानते हैं श्रृंगार रस को कहा जाता है। किसने कहा था? भोजराज ने कहा था, इसको देखना। तो इसने बोला था कि यह एकमात्र रस ही क्या है, अपने आप में पूर्ण है, तो रसराज श्रृंगार रस को बोला जाता है। अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक ये हैं आपके कौन? भामह, आप सब लोग जानते हैं देखना, अलंकार संप्रदाय के प्रवर्तक। जबकि भरत मुनि जो आपका रस संप्रदाय से संबंधित रहे, ठीक है, वामन रीति संप्रदाय और क्षेमेंद्र जो है औचित्य संप्रदाय के प्रवर्तक रहे हैं। वक्रोक्ति को सभी अलंकारों का प्राण किसने माना है? तो ये इंपॉर्टेंट है देखना। वक्रोक्ति शब्द देखते ही बहुत सारे लोग जो है कुंतक की तरफ चले जाते हैं, लेकिन ये प्रश्न है भामह, ठीक है, इसका उत्तर होगा भामह ने बोला कि भाई वक्रोक्ति को अलंकार संप्रदाय मानने की जरूरत नहीं है, वो रहती ही रहती है अलंकारों में, ठीक है, तो इसलिए इसको ध्यान में रखिएगा, ये भामह ने बोला था। केशवदास की रचना कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर रस प्रिया जो है इसकी नहीं है देखना, रसिक प्रिया थी इसकी, कवि प्रिया थी, विज्ञान गीता भी इसकी रचना रही है, ठीक है। नेक्स्ट है दोहे के सम चरण में, सम होता है दो चार छः ऐसे वाला, तो दूसरी चरण में कितनी मात्राएं रहती हैं देखना, तो यहाँ पर आपको ध्यान रख लेना है कि इसमें ग्यारह मात्राएं हो जाएंगी, ध्यान देना है ये आपको, ठीक है, विषम में होंगी आपकी तेरह, ठीक है, एक और तीन में। छंदार्णव पिंगल के लेखक कौन हैं? तो ये थे आपके भिखारी दास। केशवदास ने छंद शास्त्र ही लिखा था, ठीक है। सुखदेव मिश्र ने भी लिखी थी, देखना, वो भी एक महत्वपूर्ण रचना है इसकी जो आपको याद रखनी है। सोमनाथ की रचना भी इंपॉर्टेंट है, यानी कि रीतिकालीन कवि जो रहे हैं देखना, इन्होंने भी रीति के ऊपर लिखा या जो छंद शास्त्र है उस पर लिखा हुआ है, ठीक है। नाथ संप्रदाय के भक्तिकाल की, नाथ संप्रदाय से भक्तिकाल की किस धारा का आरंभ हुआ? तो ये संत काव्य धारा का आरंभ हुआ था, देखना बहुत मिलती है, ठीक है, उसको भी आप एक बार जरूर देखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, कबीर शब्द का अधिक प्रयोग करता कौन रहा? तो आपको सिंपल सा याद रख लेना है, ये है दादू दयाल। इन्होंने अपने कबीर शब्द का इस्तेमाल जो है वो ज़्यादा किया था अपने साहित्य में, ठीक है, इसलिए कुछ लोग इन्हें कबीरपंथी भी मानते थे। यशोधरा का रूप है, तो यशोधरा का जो रूप है देखिए ये है आपका खंड काव्य, यानी कि प्रबंधात्मक कृति है। देखना यशोधरा किसकी रचना है ये आपको मुझे कमेंट सेक्शन में जाके बताना है, महत्वपूर्ण है ये प्रश्न भी। रामचरितमानस पर किसका प्रभाव माना जाता है? तो रामचरितमानस पर जो प्रभाव माना जाता है अध्यात्म रामायण। यहां से भी आपने जरूर देखा होगा प्रश्न लगातार, अभी मॉक टेस्ट में भी मैंने तीन मॉक टेस्ट बनाए थे, तीनों में आपने देखा होगा कि रामचरितमानस से भी जरूर प्रश्न था, और ये प्रीवियस ईयर पेपर में भी लगातार रखा गया है। कांड पूछे गए हैं इसके, ठीक है, इसकी भाषा पूछी गई है और इसमें पूछा गया है कि इसको लिखने में कितना समय लगा था। ये सारे प्रश्न पूछे हुए हैं देखना, तो आपको बार बार वही चीज़ें आ रही हैं, यानी कि जिसके बारे में आपने कहीं ना कहीं सुना और पढ़ा है वही आपको देखना है। कबीर क्या थे? ये जाति के जुलाहा थे, आप सभी लोग जानते हैं देखना। बाकी और भक्ति आंदोलन जो चलाया था समाज के किस वर्ग ने चलाया था? निम्न तबके के लोगों ने ही चलाया था, जिसमें कुछ मोची थे, कुछ दर्जी थे, कुछ जुलाहा थे, ठीक है, ऐसे थे ना, तो वो देखने हैं आपको। राजकुमार में कारक कौन सा है? तो राजा का कुमार, यानी कि संबंध, ठीक है, ये भी आप देखिएगा। जो परिश्रम करेगा वह सफल होगा, यह वाक्य किस प्रकार का है? तो ये है आपका संकेतवाचक। यहाँ पर संकेत दे दिया भैया कि अगर परिश्रम करेंगे तभी सफल होंगे, ठीक है। मखमली खालिस्तान मारना, तो यहाँ पर एक मुहावरा दिया हुआ है, आपको देखना, इसको पूरा करना है, आप लोगों ने सुना होगा इसको। मखमली जूता मारना, जूते मारना, ठीक है, इसका मतलब होता है कि मधुर भाषा से क्या करना, लज्जित करना, मीठी बातों से किसी को लज्जित करना, ठीक है। मखमली जूते मारना, मखमली मार मारना नहीं होगा, देखना जूते मारना होगा। नेक्स्ट है यहाँ पर त्रिपिटक ग्रंथों का संबंध किस भाषा से माना जाता है? तो ये है आपका पाली भाषा से त्रिपिटक ग्रंथ लिखे गए हैं। और साथ ही साथ आपको याद रख लेना त्रिपिटक में कौन कौन से तीन पिटक आते हैं, सुत्त पिटक, विनय पिटक और अभिधम्म पिटक। और त्रिपिटक ग्रंथों में ही जो बौद्ध धर्म रहे हैं देखना उसकी शिक्षाएं आपको देखने को मिलेंगी, तो ये चीज़ भी आप ध्यान में रखिएगा। एंड महात्मा बुद्ध के पूर्व जन्मों की कथाएं भी आपको इसमें मिलेंगी, जिन्हें जातक कथाएं कहते हैं। पुरानी हिंदी नाम पहले पहल किसने दिया? तो सबसे पहले दिया था ये चंद्रदत्त शर्मा गुलेरी ने, इसको याद रखना है। बाकी शुक्ल ने भी बोला, राहुल सांकृत्यायन ने भी बोला, ठीक है। सबसे बड़ा भाषा परिवार किसे कहा जाता है? तो ये है आपका भारोप्य परिवार, इसको भी आपको याद रख लेना है। भारोप्य परिवार है सबसे बड़ा भाषा परिवार।
और इसे इंडो जर्मनिक और भारत हित्ती नाम से भी जाना जाता है। और ये प्रश्न भी पूछे हुए हैं, देखना लगातार यहाँ से आया है प्रश्न, ठीक है। क्लासिक भाषा किसे कहते हैं? तो संस्कृत क्लासिक यानी कि शास्त्रीय भाषा है देखना। और टोटल शास्त्रीय भाषाएं कितनी थी ये मैंने आपको बता दिया है। छह शास्त्रीय भाषाएं हैं जिनमें से एक संस्कृत है, फिर तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ हो गई पांच, और लास्ट आ गई आपकी उड़िया, ठीक है। ये छः हैं भारतीय में, भारत में जिन्हें शास्त्रीय भाषा का दर्जा मिला है। भारत में सबसे अधिक लोगों द्वारा बोली जाने वाली जो बोली है वो कौन सी है? ये है आपकी भोजपुरी, सबसे बड़ी बोली माना जाता है इसे, देखना है इसको भी, है ना। ब्रह्म समाज की स्थापना किस वर्ष हुई थी? ये तो आप सब लोग मालूम ही है, ठीक है। और बाकी जो वर्ष लिखे हुए हैं इन वर्षों में भी कुछ सभाएं और संस्थाएं चली, वो भी आपको देखनी है। ध्वनि का लिखित रूप क्या कहलाता है? तो ध्वनि जब लिखित रूप में आ जाती है तो उसे हम वर्ण कहते हैं, ये भी आप एक बार जरूर देखेंगे। नायक का संधि क्या है? तो यहाँ पर न प्लस अक होगा, ठीक है, ये आपको पता होना चाहिए, इसके कुछ नियम हैं, तो ये आपको संधि वाले पोर्शन में ही दिखेंगे। किस शब्द में वृद्धि संधि है? वृद्धि में देखना है आपको सिर्फ दो मात्राएं कहां पर लिखी है और कुछ भी नहीं है। मात्राओं में बढ़ोतरी कहां पर हुई? दो मात्राएं यानी कि वृद्धि संधि। बिल्कुल सिंपल ट्रिक, ए और ओ की मात्रा जहां पर लगी हो समझ लेना है गुण संधि, जहां पर भी बड़ी ई की मात्रा बीच में लगी हो समझ लेना है कि दीर्घ संधि, ठीक है। और जहां पर भी आधा वर्ण आए और आगे जो है आपका क्या रहे, य रहे या व रहे, तो वहां पर समझ लेना है कि ये है आपकी यण संधि। ये एक सामान्य सी ट्रिक है देखना, जो आपका स्वर संधि है उसको याद रखने की, उसके भेदों को याद रखने की, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, यहाँ पर नवरत्न में कौन सा समास है? तो नवरत्न में जो समास है देखिए ये आपका द्विगु, नव पहले इसमें संख्या लिखी है तो संख्यावाचक जो विशेषण रहता है पहले वहां पर क्या हो जाता है आपका द्विगु समास हो जाता है। स्वर संधि का भेद कौन सा नहीं है? तो स्वर संधि इसमें जो आती है देखना उसमें उसके कितने भेद हैं ये भी आपको पता होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि इसमें कौन सा नहीं है, तो ये है लघु संधि। लघु नहीं होती है, दीर्घ संधि होती है, वृद्धि संधि होती है, अयादि संधि होती है, यण संधि, सॉरी युण हो गया ये, यण संधि रहेगी और गुण संधि रहेगी, ठीक है। तो टोटल कितनी है? पांच इसके भेद रहेंगे, ये भी आपको देखना है। अतएव में संधि कौन सी है? तो यहां पर है आपकी विसर्ग संधि, इसको भी देखिए कैसे बनेगा ये अतएव, अतः और एव, ठीक है, ये हो गया आपका अतएव, याद रखिएगा इसको भी, है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, मेवाती किस बोली का अन्य नाम है? तो मेवाती बोला जाता है आपका उत्तरी राजस्थानी को, पूर्वी राजस्थानी यानी कि जयपुरी, जयपुरी को ही कहा जाता है देखना ढूंढाणी। ये भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये प्रीवियस ईयर पेपर में पूछा हुआ है देखना। पश्चिमी राजस्थानी यानी कि मारवाड़ी, उत्तरी आपका हो गया मेवाती, दक्षिणी हो गया आपका मालवी। ये थे आपके सारे के सारे, देखना ये याद रखना है इनको। नेक्स्ट आता है हिंदी साहित्य का सरल इतिहास किसने लिखा था? तो ये डॉक्टर विश्वनाथ त्रिपाठी ने लिखा था। रामस्वरूप चतुर्वेदी ने क्या लिखा? हिंदी साहित्य और संवेदना का विकास।
डॉक्टर रामस्वरूप चतुर्वेदी ने। रामकुमार वर्मा ने क्या लिखा था? इसने लिखा था हिंदी साहित्य का आलोचनात्मक इतिहास, ठीक है। और डॉक्टर श्याम सुंदर दास ने तो जो बहुत सारी रचनाएं जो है रची हैं इस पर, ठीक है। श्रावकाचार पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो ये आप सब लोग जानते हैं, ये थी देवसेन की रचना, ठीक है। श्रावक धर्म का वर्णन है इसमें। मिश्र बंधुओं में शामिल कौन से नहीं है? तो गणेश बिहारी मिश्र, श्याम बिहारी मिश्र, सुखदेव बिहारी मिश्र, ये तीनों थे। कृष्ण बिहारी इसमें नहीं आते, ठीक है, ध्यान देना इसको, ये इसमें नहीं रहेगा। ये प्रश्न भी बहुत बार रिपीट होता है, देखना। सब रस किसकी रचना है? तो सब रस के लेखक थे मुल्ला वजही, और ये दक्षिणी हिंदी के रचनाकार हैं, देखना ये तीनों ऊपर के, ठीक है, इनको देखिएगा। खवाजा बंदा निवाज गेसुराज की थी मिराजुल आशकीन, ठीक है। चार दरवेश के लेखक रहे सैयद हुसैन अली खां, इसका नाम भी याद रखना है। नेक्स्ट आता है महेंद्र नाथ और सावित्री किस नाटक के पात्र हैं? तो यहाँ पर आपको सिंपली याद रख लेना है, ये है आधे अधूरे के पात्र, ठीक है। महेंद्र नाथ और सावित्री, आधे अधूरे को क्या कहा जाता है, इसको माना जाता है, देखना आज समकालीन जो नाटक रहे हैं उसका मील का पत्थर आधुनिक नाटकों में, ठीक है। गदल कहानी के लेखक ये है रांगेय राघव, इसको भी देखना है। अमरकांत की थी जिंदगी और जोंक, बड़ी महत्वपूर्ण है देखना। अब्दुल बिस्मिल्ला की थी रैन बसेरा, ठीक है, वो भी बड़ी इंपॉर्टेंट है, है ना। उदय प्रकाश की पीली छतरी वाली लड़की आपने पढ़ी होगी। अतीत के चलचित्र किसकी रचना है, तो उसको भी आप देखिएगा। अतीत के चलचित्र जो है ये है महादेवी वर्मा की जो आपकी रेखा चित्र की रचना, ठीक है, इसको भी आप देखिएगा। चतुरसेन शास्त्री द्वारा रचित उपन्यास कौन सा है? तो ये था वयम रक्षामः, अपने अपने अजनबी अज्ञेय की है। मृगनयनी आप सब लोग जानते हैं वृंदावन लाल वर्मा की है। बाणभट्ट की आत्मकथा ये है हजारी प्रसाद द्विवेदी की रचना, ठीक है, देखना इनको। हामिद की दादी का नाम क्या था? हामिद की जो दादी थी देखिए ये थी अमीना, ये याद रख लेना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। ओके, शुद्ध वाक्य पहचानिए। बच्चे को काटकर फल खिलाओ, बिल्कुल गलत है, बच्चे को काटना नहीं है, फल बच्चे को फल काटकर खिलाओ, ऐसे इसका शुद्ध रूप होगा। श्याम बुरी तरह पीटने के बावजूद भी नहीं सुधरा, तो देखिए जहां पर कहीं भी बावजूद लग जाता है उसके बाद भी कभी भी नहीं आता, तो वो अपने आप में अशुद्ध हो जाता है। राधा ने अनेक ग्रंथों की ग्रंथों का अध्ययन किया है, तो यहाँ पर अनेकों हो गया, देखिए ये भी अपने आप में अशुद्ध है, यानी कि शुद्ध वाक्य यहाँ पर कोई भी नहीं है। तो अनेक अगर होता तो बिल्कुल ये सही हो जाना था, क्योंकि अनेक अपने आप में क्या है, बहुवचन है। अवस्था का अनुकरण है किसने कहा है? तो नाटक जो है अवस्था का अनुकरण ये बोला था धनंजय ने, इसको भी आप याद रखिएगा। इसके साथ साथ यहां पर रसखान ने किस भाषा में साहित्य रचना की है ये आपको बताना है। तो रसखान ने जो लिखा था देखना, वो लिखा उन्होंने ब्रज भाषा में ही, ठीक है, महत्वपूर्ण है ये भी। नेक्स्ट आता है सूरदास प्रेमचंद के किस उपन्यास का पात्र है? आप सब लोग जानते हैं सूरदास जो है ये आपका कहां पर रहेगा, रंगभूमि का पात्र है। देखना देखना है आपको। आप प्रेमचंद के उपन्यासों से जरूर आपको प्रश्न पूछा जाता है, तो इसको एक बार आप जरूर देखिएगा।
आज का जो आखिरी प्रश्न है आपकी स्क्रीन पर देखिए, विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द क्या कहलाते हैं? तो विशेषण की जो विशेषता बतलाए वो कहलाते हैं आपके प्रविशेषण। इसको याद रखना है, मोस्ट प्रश्न है ये भी, ठीक है। तो आज के लिए इतने ही प्रश्न हैं। मेरी माता श्री मुझे याद कर रहे हैं <laughs> एंड आई होप आज मैं अपना, आई होप कि आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा और मैं फ़ोन को फ्लाइट मोड में करना बिल्कुल भूल गया था, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा बीच में अगर किसी को कुछ डिस्टर्बेंस रही होगी। एंड एग्ज़ाम से पहले आप सभी लोगों के लिए बेस्ट विशेज़ कि आप बहुत अच्छा करेंगे और इस बार आपका जो LT TET है वो डेफिनेटली अच्छे मार्क्स से क्लियर होना चाहिए। एक बार फिर से बहुत बहुत शुभकामनाएं आपको। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद, जय भारत।